मेहंदी से मुलाकात की, जिसमें संजय सिंह ने कहा कि वक्फ एक्ट संशोधन पूरी तरह से बेवजह है, हम इसका विरोध करेंगे। इसी को लेकर हमारे संवाददाता मोहम्मद शबाब ने संजय सिंह से खास बातचीत की।
वक्फ एक्ट संशोधन को लेकर के लोकसभा में अमेंडमेंट के लिए बिल टेबल किया गया, हालांकि इसका विरोध भी हुआ और उसके बाद इसे जेपीसी को भेज दिया गया है। जेपीसी के मेंबर लगातार जो मुस्लिम रहनुमा हैं उनसे मुलाकात कर रहे हैं। All India Muslim Personal Law Board के मेंबर मौलाना खालिद रशीद से राज्यसभा सांसद और जेपीसी के मेंबर संजय सिंह ने मुलाकात की है। आ, संजय जी, आ, जिस तरीके से ये बिल है और ये जो इसके अमेंडमेंट है, कैसे इसको देख रहे हैं, किस तरीके से इसको लेकर के विरोध प्रदर्शन है, क्या नाराजगी?
देखिए, भारत के संविधान की धारा 26 है जो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने लिखी और उसमें लिखा कि हर व्यक्ति को अपने धार्मिक उपासना पद्धतियों को पालन करने की आज़ादी है, अपने धार्मिक संपत्तियों के प्रबंधन की आज़ादी है। आप क्यों ज़बरदस्ती waqf board की संपत्ति में घुसना चाहते हैं और आप झूठी बातें प्रचारित कर रहे हैं, कह रहे हैं किसी भी ज़मीन को waqf board कह देता है हमारी है तो वो उसकी हो गई। ऐसा ही नहीं है। वक्फ कैसे होता है ये जान लीजिए। किसी को अगर अपनी संपत्ति को वक्फ करना है, दान करना है, तो फिर उस पर पहले सर्वे कमिश्नर उस संपत्ति की जांच करता है, फिर एक साल तक उसमें छूट होती है, कोई भी व्यक्ति आपत्ति दर्ज करा सकता है, फिर एक साल के बाद उस संपत्ति को वक्फ घोषित किया जाता है सेक्रेटरी के द्वारा, और सर्वे कमिश्नर से लेकर सेक्रेटरी तक दोनों शासन के अधिकारी होते हैं। तो एक बात तो ये है, आप कह रहे हैं मुस्लिम महिलाओं को हम रखेंगे, मुस्लिम महिलाएं पहले से waqf board में शामिल हो सकती हैं, उसमें कहीं कोई रोक नहीं है। आप कह रहे हैं कि हाँ, यहाँ पे जो है बारह हज़ार करोड़ की आमदनी हो सकती है, तो भैया ये बताओ मस्जिदों में टिकट लगाएंगे मुसलमान कि नमाज पढ़ने आइए तो पहले टिकट लीजिए, कैसे आमदनी होगी? मस्जिद है वक्फ पे, कब्रिस्तान है वक्फ पे, जो कब्रिस्तान में जो जिन लोगों को दफन किया गया उनसे पैसे लिया जाएगा, क्या तरीका है बताइए आप, आमदनी कैसे होगी? दरगाहें हैं, कब्रिस्तान हैं, मस्जिद हैं, मदरसे हैं, तो कॉन्सेप्ट ही आमदनी का नहीं है, कॉन्सेप्ट है सेवा का। एक बात। दूसरी बात क्या है कि अगर बारह हजार करोड़ की इतनी चिंता है तो बीस हजार करोड़ पर नीरव मोदी को पकड़ के वसूलिए, बारह हजार करोड़ waqf board को दान दे दीजिए, आठ हजार करोड़ उसमें भी बच जाएगा आपका। असल मकसद क्या है? असल मकसद है आगे गुरुद्वारा की ज़मीनें, चर्च की ज़मीनें, मंदिर की ज़मीनें, दलितों की ज़मीनें, आदिवासियों की ज़मीनें कब्जा करना है और वक्फ की ज़मीनें कब्जा करके अपने दोस्त अडानी को देना है। मकसद ये है।
इसलिए हम लोग इसका विरोध कर रहे हैं।
हालांकि इस बाबत राज्यसभा में भी जब बातचीत होगी या जब बिल को टेबल किया जाएगा तो विरोध उसका वहां पर भी जारी रहेगा। इन मुलाकातों के अलावा भी कहीं मुलाकातें?
निश्चित रूप से जेपी, और हम तो कहते हैं जो एनडीए के घटक दल हैं, जिसमें टीडीपी है, जेडीयू है, जिसमें आरएलडी है, जिसमें चिराग पासवान की पार्टी है, सब लोग विरोध कर रहे हैं और करना चाहिए, वरना कल को गुरुद्वारे के लिए यही नियम बनेगा, चर्च के लिए यही नियम बनेगा, दलितों की ज़मीन कब्जा करने के लिए यही।